Hello guys, welcome back to this channel. Guys, if you are visiting this channel first time, please consider subscribing and make sure to hit the bell icon nearby that to get notifications for each videos timely. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Adani Enterprisesltd की एक होली ओन्ड सब्सिडरी है जिसका नाम है adaniairportholdingsltd। तो इससे जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी खबर है और उस खबर के चलते adanienterprisesltd के अंदर आपको तेजी बनी हुई दिखाई दे रही है। इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह यही है जो आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। तो मेक श्योर टू आप मेक श्योर करिए कि आप पूरे वीडियो को एंड तक समझिएगा और देखिएगा, पूरी हिस्ट-, अ, स्टोरी जो है आप समझ पाएंगे कि क्या एक्चुअली में हो रहा है। ऑलराइट, ओके। तो देखिए यहाँ पे हुआ क्या है कि adaniairportholdingsltd जो कि एक Adani Enterprises Limited की होली ओन्ड सब्सिडरी है, इन्होंने क्या किया है कि 23.5% की इक्विटी स्टेक को मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, जिसको हम शॉर्ट में MIAL भी बोलेंगे, से एक्वायर कर लिया है। अब ये 23.5% स्टेक कौन ओन करता था मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर? वो दो कंपनीज हैं जिनके नाम है ACSA Global और दूसरी कंपनी है जिसका नाम है बिड सर्विसेज डिवीजन, जिसको हम बिडवेस्ट भी बोलते हैं। ये दोनों कंपनीज मिला करके 23.5% स्टेक ओन करती थी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर। तो इन दोनों से इस स्टेक को adaniairportholdingsltd ने 1685.25 करोड़ रुपए के कंसिडरेशन अमाउंट से खरीद लिया है। ऑलराइट, तो adaniairportholdingsltd जो कि एक होल्डिंग कंपनी है, आपको पता है Adani Enterprises Limited की, तो इन्होंने, अ, बीस, अट्ठाईस करोड़ बीस लाख इक्विटी शेयर्स को 10 रुपये के भाव से खरीद लिए हैं मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर। जी हाँ, आपने सही सुना, मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर। ये खरीदने की कोशिश ऐसा नहीं है कि आज और कल में हुई है। अडानी एंटरप्राइजेस या adanigroup जो है सितंबर 2020 के मंथ में ही अनाउंस कर दिया था कि ये अड-, जो है, अ, इनकी जो, अ, एयरपोर्ट होल्डिंग आर्म है जिसका नाम है adaniairportholdingsltd AAHL, ये एक्वायर करेगी, अ, MIAL के अंदर एक कंट्रोलिंग स्टेक जो है एक्वायर करना चाहती है और उसको, उसको, उसके चलते इन्होंने ये, अ, अ, जो, अ, you know ownership है वो ख़रीदने की कोशिश करी है। साउथ अफ्रीका की दो कंपनीज जिनके नाम मैंने ऊपर लिए थे, ACSA Global और बिड सर्विसेज डिवीजन, जिसको हम बिडवेस्ट भी बोलते हैं, तो दोनों से मिला करके 23.5% स्टेक ये खरीद लिया है इन्होंने।
इसके अलावा इन्होंने सितंबर 2020 के मंथ में एक चीज़ और भी कही थी कि ये ट्वेंटी, ये मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर स्टेक तो एक्वायर करेंगे। कंट्रोलिंग स्टेक का मतलब हुआ कि अब वो उसको पूरी तरीके से कंट्रोल करेंगे। तो इसका मतलब हुआ कि ये जो उसका ओनर है अभी, जिसका नाम जो G V K airport developers limited, G V K airport developers limited, ये पूरी तरीके से एम आई एल को ओन करता है, लेकिन इसके, इसको टेक ऑन करेंगे, राइट, और इसके डेट को भी टेक ऑन करेंगे। ऐसा नहीं है कि इसके डेट को टेक ऑन नहीं करेंगे, राइट। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर ऐसा होता है तो this new acquisition जो होगा ये adanigroup को एक अलाउंस देगा कि वो जो एक्वायर्ड टोटल डेट है, ठीक है, उसको ये इक्विटी के रूप में कन्वर्ट कर देंगे। G V K A D L, G V K A D L का मतलब G V K airport developers limited, जो कि एम आई ए एल का जो प्रमोटर है, ऑलराइट। तो इसके जितने डेट होंगे उसको एक्वायर करने के बाद ये इक्विटी के रूप में उसको कन्वर्ट कर देंगे, और ये एग्रीड टर्म्स के ऊपर बेस्ड है और इसमें कुछ you know regulatory approvals की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो खैर ये थोड़ी सी डाइवर्टेड, मतलब थोड़ा सा उससे अलग है, लेकिन अभी लेटेस्ट में अगर आप देखें तो अभी इस समय कितना स्टेक इन्होंने एक्वायर किया है, 23.5% के आसपास, 23.5% एग्जैक्टली। और इसको शेयर्स में देखें तो 28 करोड़ 20 लाख इक्विटी शेयर्स। तो मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर 50.50% जो है G V K, G V K airport developers limited own करता है, ठीक है। इसकी एक होल्डिंग कंपनी है जिसके नाम मैंने अभी आपसे लिया, जी वी के ए डी एल, जो कि जी वी के ग्रुप की एक होल्डिंग कंपनी है। तो जी वी के ए डी एल के रूप में ये पचास point five zero percent stake जो है मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर ओन करते हैं और 74% स्टेक इन नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट में ओन करते हैं, ठीक है। तो मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, जो कि आपको पता होना चाहिए कि ये मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट को तो मैनेज करता ही है, लेकिन अब क्या करेगा कि ये आने वाले टाइम में अब नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड को भी मैनेज करेगा। ऑलराइट, तो रिसेंटली जो adanigroup है इनको बहुत सारे you know airports को ऑपरेट करने की परमिशन मिली है, जैसे कि लखनऊ हो गया, जयपुर हो गया, गुवाहाटी हो गया, अहमदाबाद हो गया, तिरुवनंतपुरम हो गया, बेंगलुरु हो एयरपोर्ट्स हो गए, ठीक है। इन सभी एयरपोर्ट्स को ये ऑपरेट करने की परमिशन इनको मिल चुकी है पीपीपी मॉडल के आधार पर, यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के बेस के ऊपर।
Okay, तो ओवरऑल अगर हम आज के इस कंटेंट का कंक्लूजन समझें तो कंक्लूजन ये है गाइस कि Adani Enterprises Ltd की एक होली ओन्ड सब्सिडरी है जिसका नाम है अडानी एयरपोर्ट होल्डिंग्स लिमिटेड। ये 23.5% स्टेक होल्ड, अ, खरीद चुकी है किसके अंदर? मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के अंदर, जो कि मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड जो कि G V K airport, airport develop, uh, developers limited के थ्रू ओन करी जाती है। और gvkairportdevelopersltd एक gvkhroup की होल्डिंग कंपनी है। ऑलराइट, तो gvkairportdevelopersltd 50.50% स्टेक ओन करता है और उसको पूरी पूरी तरीके से टेक ऑन करने की, अ, कोशिश, अ, या टेक ऑन करने की प्लानिंग है किसकी? अडानी एंटरप्राइजेस की। इन्होंने सितंबर 2020 के मंथ में ये चीज़ डिक्लेयर करी थी। ओके, तो अभी ये 23.5% स्टेक जो है उससे बाई कर चुके हैं for the consideration amount of 1685.25 crore. तो इसके अंदर जो तेज़ी चल रही है इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण यही है guys. Okay, I hope you got the whole information. अगर आपको ये कंटेंट, uh, इन्फॉर्मेटिव लगा, अगर आपने इसको लाइक किया, अच्छा लगा आपको, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दूसरी चीज़, डीमेट या ट्रेडिंग अकाउंट अगर आपको ओपन कराना है, if in case you are new to stock market और anybody who is in your contact interested to open account, then there is a link for you in description box. Click on that link to open your account in Upstox. Okay, so this is all for this video. See you next time with next video. Till then, take care.